हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। तो चलिए आज की क्लास की शुरुआत करते हैं और आज का जो हमारा चैप्टर है वो है computer a machine. Let's get started. Trace the given picture and colour it. बच्चों, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक पिक्चर दिया गया है। उस पिक्चर को आप ट्रेस कीजिए और उसके बाद उसमें रंग भरिए, उसमें कलर भरिए। चलिए बच्चों, क्लास में आगे बढ़ते हैं। You can find so many things around you. Some of them are man made and some are natural. Let's learn about them. बच्चों, आपके आसपास कई सारी चीज़ें मौजूद है। कुछ चीज़ें तो वो हैं जो मैन मेड हैं, यानी इंसानों द्वारा बनाई हुई है, और कुछ चीज़ें नेचुरल है जो कि प्रकृति से हमें मिली है। चलिए इनके बारे में और अच्छे से जानते हैं। Natural and man made things. The things that you see around you are either natural और मैन मेड। आपके आसपास जो भी चीज़ें आप देखते हैं, या तो वो मैन मेड है या फिर नेचुरल है। सबसे पहले बात करेंगे नेचुरल थिंग्स की। Look at the following pictures. बच्चों, यहाँ पर पिक्चर्स दिए गए हैं। सबसे पहले पिक्चर में हम देख सकते हैं सन को, फिर दूसरे पिक्चर में ट्री को, तीसरे पिक्चर में फ्लावर को और चौथे पिक्चर में बर्ड को। Natural things are made by nature and also called God made things. बच्चों, जो नेचुरल थिंग्स होती है वो नेचर द्वारा हमें मिलती है, जिसे हम गॉड मेड थिंग्स भी कहते हैं। मैन मेड थिंग्स यानी इंसानों द्वारा बनाई गई चीज़ें। Look at the following pictures. पहले पिक्चर में देख सकते हैं कार, दूसरे में चेयर, तीसरे में वॉशिंग मशीन और चौथे में iron. Man made things are made by humans. Man made things are called machines. बच्चों, जो मैन मेड थिंग्स होती है वो ह्यूमंस द्वारा बनाई जाती है और वो जितनी भी चीज़ें होती हैं उसे मशीन कहा जाता है। आगे बढ़ने से पहले आ जाते हैं थिंक बॉक्स पर। Are man made things living और नॉन लिविंग? बच्चों, जो मैन मेड थिंग्स होती हैं, जो इंसानों द्वारा बनाई हुई होती हैं, क्या वो लिविंग थिंग्स हैं या फिर नॉन लिविंग थिंग्स? अब आ जाते हैं मशीन्स पर। Machines are man made things. They help us to do different kinds of work. We use machines to make our work easier. बच्चों, जो मशीन्स हैं वो मैन मेड थिंग्स हैं। ये हमारे काम को ईजी बनाती हैं और ये काम को काफ़ी ज़्यादा ईजियर भी बनाती है।
Examples of some machines are given below. सबसे पहले a television is used for entertainment. You can watch movies, news, sports and cartoons on TV. बच्चों, जो टेलीविज़न है वो एक मशीन है, एक मैनमेड द्वारा बनाई गई चीज़ है। इसमें हम कई सारी चीज़ें देखते हैं जैसे कि न्यूज़, स्पोर्ट्स, कार्टून्स। अब आ जाते हैं a refrigerator keeps our food fresh. It also keeps water cool. जो रेफ्रिजरेटर है वो हमारे खाने को फ्रेश रखता है और पानी को ठंडा करता है। A washing machine helps us to wash clothes. Washing machine में हम फटाफट कपड़े धो लेते हैं। Cars, buses, aeroplanes and trains are used for travelling. एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने के लिए हम इन साधनों का इस्तेमाल करते हैं। We use a mobile phone to talk to people who are far away. हम मोबाइल फ़ोन्स का इस्तेमाल करते हैं उन लोगों से बात करने के लिए जो हमसे काफ़ी दूर हैं। Types of machine. One machine runs on human power. Some machines run on fuel, diesel, petrol और CNG. One machine runs on electricity. बच्चों, जो टाइप्स ऑफ मशीन में जो मशीनें हैं, कुछ तो इंसानों द्वारा चलाई जाती हैं और कुछ सीएनजी, पेट्रोल या डीजल द्वारा और वहीं कुछ इलेक्ट्रिसिटी द्वारा। Features of machine. Machines are man made things. Machine जो है वो एक मैन मेड थिंग है, इंसानों द्वारा बनाई गई चीज़ है। Machines save time. Machine time बचाती है। Machines make works easy and fast. Machine जो है काम को काफ़ी फास्ट और इजी बनाती है। Machines can not work on their own. जो मशीन्स हैं वो अपने आप काम नहीं कर सकती। बच्चों, अब आ जाते हैं फैक्ट टू नो पर। Sharpener in your pencil box is also a machine that runs on human power. Human power के थ्रू ही हम अपने जो पेंसिल है उसको शार्प कर सकते हैं। अब आ जाते हैं एक्टिविटी पर। Colour the given machines, then trace their names and read them aloud. बच्चों, यहाँ पर कुछ मशीन्स के पार्ट्स दिए गए हैं, मशीन्स दिए गए हैं। इन पिक्चर्स को आप कलर करें और उसके बाद इनके नाम को लिखें। अब आगे बढ़ते हैं और आ जाते हैं Computer, अ स्मार्ट मशीन पर। A computer is also a man made machine. It runs on electricity. Let's see what does a computer do. बच्चों, जो Computer है वो भी एक मशीन है और ये इलेक्ट्रिसिटी पर चलती है। लेकिन एक Computer कैसे काम करता है, चलिए उसके बारे में जानते हैं।
I can store many things like words, numbers and pictures. हम वर्ड्स, नंबर्स और पिक्चर्स कंप्यूटर में स्टोर करके रख सकते हैं। I never get tired. I am a smart machine. I work when I get orders from you. एक कंप्यूटर तभी काम करता है जब उसे इंसान द्वारा ऑर्डर मिलता है। I save your time. I never make mistakes. Computer कभी भी मिस्टेक नहीं करता है। बच्चों, अब आ जाते हैं स्पेल अलाउड पर। Machine, Computer, इलेक्ट्रिसिटी। बच्चों, इसके बाद आगे बढ़ते हैं और आ जाते हैं एक्सरसाइज पर। बच्चों, अब आप इस एक्सरसाइज की प्रैक्टिस खुद से कीजिएगा।